दोस्तों, मेरे channel easy way of learning में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे वर्कशीट नंबर फोर्टी नाइन। और उससे पहले एक स्पेशल नोट है, आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट नोट है कि जो पहले मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे की जो वर्कशीट है वो पिछली वाली वर्कशीट से आई हुई है आपकी, यानी कि फोर्टी एट और फोर्टी सेवन और फोर्टी एट आई हुई है, तो आप उसी से कॉपी कर लीजिएगा। आज हम फोर्टी नाइन वर्कशीट कर रहे हैं। चलिए, हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन साइंस की वर्कशीट है, इसमें हमारा नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है आज, हेरिडिटी, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आगे जो बच्चे इलेवेंथ में साइंस लेने की सोच रहे हैं उनके लिए जो बायो जो आएगी उसमें हेरिडिटी और एवोल्यूशन के बहुत ही बड़े बड़े चैप्टर्स हैं, तो हम हमारे बायो में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसे हम ध्यान से पढ़ते हैं। Heredity, transmission of traits and characteristics from one generation to other और from parents to their offspring. Heredity का मतलब होता है ट्रांसमिशन ऑफ ट्रेट्स, कुछ किसी भी पर्सन के क्या उसके कैरेक्टरिस्टिक्स है, यानी कि वो लंबा है, छोटा है, मोटा है, या किस तरीके से बातचीत करता है, उसके बालों का कलर क्या है, उसकी आँखों का कलर क्या है, ये सब किसी एक जनरेशन से उसके दूसरे जनरेशन यानी कि माता-पिता से अब उसके बच्चों में जो गुण, जो लक्षण ट्रांसफ़र होते हैं उसे हेरिडिटी कहते हैं। ओके, तो ये टर्म है हेरिडिटी, इसे हमें याद रखना है। Variation, the difference between the character और the trait among the individual of the same species are called variation. किसी भी इंडिविजुअल्स के बीच में डिफरेंस होते हैं, यानी कि जैसे हमारे पेरेंट्स है, हमारे भाई बहन है, भाई बहन है तो हम दोनों में कुछ ना कुछ डिफरेंस होगा, कुछ बोलने का तरीका होगा, थोड़ा गुस्सा करने या आ, प्यार से बात करने, उसमें डिफरेंस होगा। तो वो डिफरेंस जो होता है ना उसे ही वेरिएशन कहते हैं। जैसे हमारे पेरेंट्स से हमें हर चीज़ सेम नहीं मिलती, कुछ चीज़ मिलती है, लेकिन हम उनकी तरह नहीं है बिल्कुल भी, मतलब उनकी तरह क्लोन नहीं है। अगर हम उनकी तरह क्लोन हो जाएँगे तो वो हमारे, वो इंडिविजुअल्स होंगे ही नहीं, वो ह्यूमंस होंगे ही नहीं। तो कोई भी जनरेशन टू जनरेशन कुछ ना कुछ हमेशा डिफरेंस होता है, तो उसी कैरेक्टर या ट्रेट्स के बीच में जो डिफरेंस आता है तो उन्हें क्या कहते हैं, वेरिएशन कहते हैं। ओके, आगे देखते हैं हमारा क्या है, जीन्स के बारे में पढ़ते हैं पहले। जीन्स क्या होता है देखिए, पहले आप सेल देखिए, पहले हम ये वाली इमेज देखते हैं। ये सेल है, सेल के बीच अंदर में क्या है, क्रोमोसोम्स है। क्या है, क्रोमोसोम्स है। ये थोड़ा इस तरह का इसका स्ट्रक्चर होता है, और क्रोमोसोम्स के अंदर क्या होता है, डीएनए होता है। ओके, डीएनए इस तरीके से, इस तरह से इसका डिज़ाइन है। और उसके बाद डीएनए के अंदर छोटे छोटे क्या होते हैं, जीन्स होते हैं, बहुत ही छोटे छोटे जीन्स प्रेजेंट होते हैं। तो सेल, सेल के बाद क्रोमोसोम, क्रोमोसोम से डीएनए और डीएनए से जीन। तो जीन क्या है, gene are the basic and functional unit of heredity. Heredity की सबसे बेसिक और फंक्शनल यूनिट क्या है, जीन्स है। Genes make up our DNA. Genes क्या बनाता है, हमारा डीएनए बनाता है। Humans have the two copies of each gene known as allele. Her humans के पास क्या होता है, जीन की दो कॉपीज होती है।
और उन्हें क्या कहता है? एलील कहा जाता है। वन फ्रॉम ईच पेरेंट्स, एक मैनी माता से एक मिलता है हमें एलील और एक पिता से एक एलील मिलता है, यानी दोनों पेरेंट्स से हमें एक एक एलील मिलता है, वही हमारे जीन्स होते हैं। This allele of a genes are responsible for the variation and uniqueness of each individual. इन्हीं एलील्स के कारण क्या होता है, हम अपने माता पिता और एक दूसरे पर्सन से हम डिफरेंट होते हैं। यही हमारे एलील्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। The difference variation of the particular genes are known as allele. तो यही डिफरेंस किसी पर्टिकुलर जीन के अंदर जो डिफरेंस होता है, वेरिएशन होता है, उसी को एलील कहा भी जाता है। ओके, आगे हम पढ़ते हैं हमारा यूकैरियोटिक सेल। यूकैरियोटिक सेल्स कौन से होते हैं? जो हमारे प्रिमिटिव सेल्स के बाद आए थे, जिनके अंदर वेल न्यूक्लिफाई, वेल क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है और उसके अंदर डीएनए, जेनेटिक मटेरियल अच्छे से मौजूद होता है। यूकैरियोटिक सेल्स में क्या है, genetic material is present in the nucleus, in the chromosome. Chromosomes are the thread like structure which carry genetic information from one generation to another. Chromosomes जो होते हैं वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, थ्रेड यानी कि धागे की तरह स्ट्रक्चर्स बनाते हैं और ये एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जेनेटिक इंफॉर्मेशन यानी जीन्स के अंदर जो इंफॉर्मेशन होती है उसको कैरी करते हैं। आपके माता पिता में जो गुण होंगे वो आपके दूसरे यानी कि हमारे बच्चों में आएँगे, वो सारे गुण वो किसके द्वारा आएँगे, क्रोमोसोम्स के द्वारा। और क्रोमोसोम्स के अंदर उसके भी और क्या है, डीएनए, डीएनए के अंदर है जीन्स, तो जीन उसके basic. Chromosomes are made up of the DNA and protein. Chromosomes बना होता है हमारे डीएनए और प्रोटीन से बना होता है। They play a vital role in cell division, heredity, variation, mutation, repair and regeneration. इसका एक इंपॉर्टेंट रोल है सेल डिवीजन, सेल को आगे बांटने में। हेरिडिटी जो हमारे माता पिता से हमें चीज़ें मिली है, हेरिडिटी, वेरिएशन जैसे हम उनसे अलग है, म्यूटेशन, म्यूटेशन का मतलब होता है कुछ चेंजेस आके अलग बन जाना, उसे कहते हैं म्यूटेशन। रिपेयर एंड रीजनरेशन, जो हमारे सेल्स जो रिपेयर होती है वो भी क्रोमोसोम उसमें हेल्प करता है। और रीजनरेशन, रीजनरेशन आप इसका मतलब होता है कोई चीज़ टूट गई है उसके बाद वो दोबारा आ गई। जैसे हम देखते हैं छिपकली की पूंछ टूट जाती है तो कुछ टाइम बाद, कुछ दिनों बाद वो कहते हैं वापस आ जाती है, तो वो क्या कहलाती है, रीजनरेशन कहलाती है। डीएनए, डीएनए की फुल फॉर्म है deoxyribonucleic acid, is the heredity material in humans and almost all other organism. Organisms और ह्यूमंस के अंदर जो हेरिडिटी मटेरियल है वो क्या है, डीएनए है। और डीएनए के अंदर क्या होता है, जीन्स होता है। याद रखना जरूरी है ये सब कि किसके अंदर क्या चीज़ मौजूद है। Nearly every cell in a person body has the same DNA. हर किसी पर्सन के पास क्या होता है, से मतलब हर एक इंसान है उसकी बॉडी में जितने सेल्स होंगे, जितने उसके अंदर सेल के अंदर डीएनए होगा, वो सब क्या होगा, सेम होगा। Most DNA is located in the cell nucleus. ज़्यादातर डीएनए के जो सेल डीएनए होता है वो कहाँ पर मौजूद होता है? न्यूक्लियस के अंदर होता है। Where it is called the nuclear DNA. और जहाँ पर न्यूक्लियस के अंदर हमारा डीएनए मौजूद होता है उसे हम न्यूक्लियर डीएनए कहते हैं। But a small amount of DNA can be also found in the mitochondria. लेकिन हम जो डीएनए का स्मॉल अमाउंट के संग कहाँ पा सकते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया में ही पा सकते हैं। हमने पढ़ा था एक चीज़ और कि जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसका अपना सर्कुलर डीएनए होता है। तो ये वही लिखा हुआ है कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी डीएनए होता है। A trait is a specific characteristic of a organism. Trait can be determined by genes और एनवायरनमेंट और by more commonly by the interaction between them. Trait जो होता है एक कैरेक्टरिस्टिक के ऑर्गेनिजम्स का, ये किसके अंदर, ये इसे हम जीन्स के द्वारा पहचान सकते हैं और जिस एनवायरनमेंट में कोई इंसान रहता है उसके हम पहचान सकते हैं कि ट्रेट क्या है। ट्रेट यानी कि लक्षण होता है, इसे हिंदी में लक्षण कहते हैं। और ये जीन से कैसे कैटेफाई, कैटेगराइज कर सकते हैं या कैसे पता कर सकते हैं, जैसे हम चिड़िया के ऊपर देखते हैं कि कोई एक स्पैरो है, उसकी चोंच जो है पतली सी है, ओके, तो वो जिस एरिया में रहती है उसके हिसाब से उसकी चोंच जो है पतली सी है कि जिसे उसे जो खाना है वो उसने खा लिया। लेकिन अगर हम डक की देखें तो उसकी क्या चोंच जो होती है थोड़ी फ्लैट सी होती है। क्यों फ्लैट सी होती है? उसे चिड़िया की तरह चुक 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 के ऐसे खाना नहीं खाना होता, उसे उसका एनवायरनमेंट क्या है, पानी है, और पानी में आसानी से अपनी चोंच डाल लेगी और मछली पकड़ लेगी। और मछली को पकड़ने के लिए उसके लिए उसकी जो चोंच है वो उसे पॉइंटेड होने की जरूरत नहीं है, वो फ्लैट में भी वो खा लेती है। तो एनवायरनमेंट के हिसाब से हम ट्रेट को डिफाइन कर सकते हैं या पता कर सकते हैं कि कैसे ट्रेट होगी। चलिए आगे पढ़ते हैं, accumulation of the variation during reproduction. चलिए पहले इसके बाद थोड़ा सा और देख लेते हैं ये क्या है। आपको दिखाया गया है creation of diversity over succeeding generation in bacteria. एक बैक्टीरिया का दिखाया हुआ है कि उसके अंदर कैसे डाइवर्सिटी आ रही है धीरे धीरे। सबसे ऊपर में देखिए ये उसका क्या दिखा रहा है कि एक बैक्टीरिया है, उसके पूरा पूरा पोर्शन क्या है, नीला नीला है। आगे जनरेशन में क्या हुआ, एक उसके सर के ऊपर रेड रेड आ गया और उसके नीचे की तरफ में क्या आ गया, ग्रीन ग्रीन आ गया। तो उसके अंदर कुछ वेरिएशन आ गए। अब ऑब्वियसली बात है, हमने पढ़ा है कि पेरेंट्स से जब, पेरेंट्स से जब बच्चे जब को जब हेरिटेज आती है तो उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस आते हैं, तो इसमें चेंजेस आ गए कुछ। फिर देखिए वो उसने फिर और आगे हुए, आगे उसके वो पेरेंट बने और फिर उन्होंने और अपने बच्चे दिए, तो उनके ऑफस्प्रिंग जो थे उसके अंदर क्या हुआ, उसमें और ज़्यादा चेंजेस आ गए। इनमें क्या हुआ, इसके अंदर एक और थोड़ा और लाइट ब्लू कलर का आ गया और नीचे में दोनों के पास क्या है, ग्रीन ग्रीन कलर है। इसके पास क्या हुआ, इसमें इसका एक हैंड साइड जो है उसमें डिफरेंस आ गया और दूसरे हैंड साइड में इसका पिंक कलर का आ गया। तो इसमें क्या हो गया, धीरे धीरे जनरेशन टू जनरेशन क्या हुआ, वेरिएशन आती जा रही है ऑफस्प्रिंग के अंदर।
ओके, अब हम पढ़ते हैं accumulation of variation during reproduction. Inheritance from the previous generation provide both a common basic body design as subtle changes in it. For the next generation, what would happen when this new generation it is turned reproduce? The second generation will have the difference that they inherited from the first generation as well as the new created difference. क्या होता है, जो इनहेरिटेंस है वो क्या होता है, उसमें हमें पेरेंट्स से जो हमें चीज़ें मिली है वो हमारे जनरेशन में होगी। और जनरेशन के बाद जब नई जनरेशन आ रही है तो जब वो रिप्रोड्यूस करती है उसके अंदर पहले वाले जनरेशन के भी गुण होते हैं और जो नई जनरेशन आ रही है उसके पास उसके भी अपने कुछ गुण होंगे, यानी कि पहले वाले गुण भी है और नए गुण भी है। ओके, तो ऐसे वो डिफरेंस बना रही है। Figure 1 would represent situation of a single individual reproduce as well as an asexual reproduction. तो जो फिगर आपको दिखा रहा है वही बता रहा है कि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ है, उसमें भी क्या हुआ, कुछ ना कुछ चेंजेस हुआ है। If one bacterium divide, then the resultant two bacteria div-, divide again. The four individual bacteria generated would be similar. There would be very minor difference between them generated due to some similar inaccuracy in the DNA copying. However, if the sexual reproduction involved, greater, even greater diversity will be generated. Do all this variation in the in species have equal chances of surviving to in the environment in which they find themselves? Obviously not. Depending on the nature of the variation, different individuals would have different kind of advantage. क्या कहने का मतलब है, जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उसके अंदर जो वेरिएशन है वो थोड़े कम होते हैं, बट जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उसके अंदर वेरिएशन बहुत ज़्यादा होता है। जैसे एग्जाम्पल में आप देखिए, बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ तो उसमें वेरिएशन तो आए कुछ कुछ, लेकिन वो अपने माता पिता से बिल्कुल सेम सेम दिखेंगे। लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जैसे हम लोग हैं, हमारे पेरेंट्स से क्या हम एकदम सेम दिखते हैं? नहीं, हमारे अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएशन होता है। हम उनकी तरह, आ, सॉफ्ट नहीं हो सकते हैं, वो हम उनकी तरह सिंपली बात भी नहीं करते, ऐसा बहुत सारे चेंजेस होते हैं। हम उनकी तरह बिल्कुल नहीं दिखते। हम अगर हम उनकी तरह बिल्कुल देखें तो क्या होगा, हम वो क्लोन हो जाएँगे। लेकिन हमारे अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएशन है, कुछ ना कुछ चेंजेस हमेशा ही आएँगे। ओके, तो इन वेरिएशन के कारण क्या आ, सर्वाइव करने के चांसेस बढ़ जाते हैं? बिल्कुल बढ़ जाते हैं। कैसे बढ़ जाते हैं? जो प्रॉब्लम्स जो पहले झेली जा रही थी वो प्रॉब्लम्स आगे हमारे उसको ज़्यादा बॉडी अच्छे से कैपेबल उसे झेल सकती है। एग्जाम्पल के लिए आप देखिए कि हम पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं मॉस्किटो, मच्छरों को मारने के लिए। अब वो मर गए, फिर उसके बाद जो नई जनरेशन आएगी वो ज़्यादा कैपेबल हो जाएगी, वो उस पेस्टिसाइड्स को और ज़्यादा झेल सकती है। तो फिर हम नया पेस्टिसाइड बनाते हैं कि और ज़्यादा खतरनाक हो, वो उसको और मार सके। फिर उसके जीन में कुछ म्यूटेशन आते हैं, म्यूटेशन यानी कि चेंज आ गए, बदलाव आ गए, उस चीज़ को वो झेल सकते हैं और फिर वो और नई उनकी जनरेशन बनेगी, उसमें और ज़्यादा वेरिएशन आएगा, वो और ज़्यादा कैपेबल हो जाएगी। तो उसमें क्या होगा, सर्वाइविंग, सर्वाइविंग के चांसेस जो है क्या हो गए, धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। Depending on the nature of variation, different individual would have different kind of advantage. Bacteria that can withstand heat will survive better than a heat wave. Some variation do not keep the organism to adjust the changes in the environment and they may die and become extinct. कुछ कुछ ऐसे भी होते हैं जिनके अंदर वेरिएशन नहीं होती या वेरिएशन कम होती है, तो वो ऑर्गेनिजम्स के एडजस्ट करने के चांसेस कम हो जाते हैं और वो फिर धीरे-धीरे वो मर जाता है। क्योंकि इन्वायरमेंट है वो धीरे-धीरे बदलता ही रह रहा है, तो वेरिएशन आएगी तो वो क्या करेगी, हमारी हेल्प करेंगी ताकि हम आगे चेंजेस को अडेप्ट कर सकें। आगे क्वेश्चंस पढ़ते हैं। Let us practice. First question है define the following. A heredity, B variation, C DNA, D chromosome, trait और जीन। इन सबको डिफाइन करना है, तो चलिए हम डिफाइन कर देते हैं फटाफट से। फर्स्ट है हेरिडिटी का, transmission of trait and characteristic from one generation to other और from parents to their offspring. तो इसको, इसके क्या है heredity. Variation, the difference between the character और trait among the individual of the same species are called variation. Chromosome, thread like structure which carry genetic information from one generation to another generation, made up of DNA and protein. Chromosomes किसका बना होता है? डीएनए और प्रोटीन का बना होता है। DNA, deoxyribonuclease, it is the hereditary material in humans and the almost all other organisms. Trait, specific characteristics of organism determined by the genes or environment. ये जो टर्म्स है उसको याद रखना बहुत जरूरी है क्योंकि आपको बहुत हेल्प करेगी आगे पढ़ने में। Genes, basic and functional unit of heredity, DNA is made up of genes. आ, चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। हमारा सेकंड क्वेश्चन कहता है if a trait A exist in 10% of population of asexually reproducing species or a trait B exists in 60% of the same pollution, uh, population, which trait is likely to have the arisen earlier? कहने का मतलब है एक पॉपुलेशन है, एक बहुत, अ, मान लीजिए एक कंट्री है, उसमें आसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बहुत सारी स्पीसीज जो है, एक, एक स्पीसीज है वो रिप्रोड्यूस की हुई है। उसका जो 10% है पॉपुलेशन का वो उसमें ट्रेट ए दिखता है, यानी कि मान लीजिए उनके काले काले बाल हैं। और जो बी ट्रेट है उसमें क्या है, उनके बाल जो है ब्राउन कलर के, ओके। ए आधे जो ट्रेट, आ, ट्रेट ए वाले के पास, आ, ब्लैक कलर के बाल है और जो ट्रेट बी वाले हैं उनके पास ब्राउन कलर के बाल है। ट्रेट ए जो है वो सिर्फ 10%, यानी कि अगर 100 लोग हैं तो उसमें सिर्फ 10 लोगों के पास है। और जो बी ट्रेट है उसमें वो कितने लोग हैं, वो 60 लोगों के पास है, 60% है। तो हमें ये पता करना है कि आखिर कौन सा ट्रेट है, यानी कौन सा जो लक्षण है वो पहले आया है। तो कैसे कौन सा पहले आया है हम आसानी से बता सकते हैं। इसमें देखिए मैंने वही बना रखा है फिगर आपके लिए।
कि ये मैंने पॉपुलेशन बना रखी है छोटा सा, और फिर ए वाला बता रखा है कि ए जो है हमारा टेन परसेंट है और बी जो है सिक्सटी परसेंट है। तो हमें बताना है कौन सा ज़्यादा, कौन सा पहले आया था। तो हम क्या कह सकते हैं, जो चीज़ हमें बहुत ज़्यादा दिख रही है यानी कि वो पहले से ही मौजूद है, तभी तो वो आगे जनरेशन टू जनरेशन क्या हो रही है, कैरी करते हुए आगे बढ़ रही है। तो B trait is likely to have arisen earlier than the A trait, यानी बी ट्रेट जो है ए से पहले आया होगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और भी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.